नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi, मैं फिर से स्वागत करता हूं आपका अपनी इस वीडियो में। इस वीडियो में 162nd video of Laxmikanth, chapter number 38 चल रहा है लक्ष्मीकांत का, और इस वीडियो में हम लोग चार कमिटीज के बारे में बात करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको Balwant Rai Mehta committee, evolution of Panchayati Raj system in India और अशोक मेहता कमेटी के बारे में बताया था। यहाँ पे मैं आपको G.V.K. Rao कमेटी, फिर L.M. Singhvi committee, Thungon committee और Gadgil Committee Report के बारे में सारी की सारी बातें समझाऊंगा। तो ये वही पीपीटी है जो कि मैंने पहले आपके साथ डिस्कस की थी। तो अशोक मेहता कमेटी, ये सब बात हो चुकी है। शुरुआत कैसे करेंगे? तो G.V.K. Rao कमेटी से शुरुआत करेंगे। इस कमेटी का नाम क्या था? The committee to review the existing administrative arrangements for rural development and poverty alleviation programmes. इसको बनाया किसके अंदर गया था? तो G.V.K. Rao जी के अंदर इसको बनाया गया था। किसने बनाया था? प्लानिंग कमीशन ने बनाया था। कब बनाया था? 1985 में बनाया था। इस कमेटी ने क्या बोला कि देखिए, ये जो डेवलपमेंटल प्रोसेस है इंडिया में, ये ब्यूरोक्रेटाइज हो रहा है। ब्यूरोक्रेटाइजेशन का मतलब क्या होता है कि ब्यूरोक्रेट्स उसको चला रहे हैं। देखिए, होता यह है, हमारा देश एक डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है कि लोग उस चीज को चलाएं। तो लोग जो चाहें वही करेंगे, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स और उसके नीचे काम करने वाले ब्यूरोक्रेट्स, जिनको आप गवर्नमेंट सर्वेंट या पब्लिक सर्वेंट जो चाहे वो बोलते हो। ओके, लेकिन यहां पे कमेटी ने क्या बोला कि डेवलपमेंटल प्रोसेस को ब्यूरोक्रेट्स चला रहे हैं और ब्यूरोक्रेट्स कुछ इस तरीके से डेवलपमेंट प्रोसेस चला रहे हैं कि लोगों का इन्वॉल्वमेंट नहीं हो पा रहा है। यानी कि जो इतनी मेहनत से पंचायती राज के सिस्टम को इतनी कमेटियों के बाद इवॉल्व किया है, इस पंचायती राज में जो लोकल लेवल की बॉडीज हैं उनके कहने पे चीजें नहीं हो रही हैं। डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, एसडीएम, बीडीओ, इनके कहने पे चीजें हो रही हैं। तो इस चीज को रोकने की जरूरत है। ये जो ब्यूरोक्रेटाइजेशन हो रहा है डेवलपमेंटल प्रोसेस का, इसको खत्म करने की जरूरत है, इसको पंचायती राज से काटने की जरूरत है। तो the phenomena of bureaucratization of development administration as against the democratization weakened the Panchayati Raj institutions, resulting in what is called aptly as grass without roots. यानी कि ग्रास विदाउट रूट्स मतलब घास है पर उसकी जड़ें नहीं है। क्या मतलब हो गया इसका कि भाई देखिए, डेवलपमेंट एक ऐसा प्रोसेस है जहां पे आप पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस के साथ अगर इन्वॉल्व होते हो तो grass level, grass root level पे, यानी जो जमीनी हकीकत है उस हकीकत के हिसाब से काम करते हो। जब आप ब्यूरोक्रेटाइजेशन करते हो तो ब्यूरोक्रेट्स जो चाह रहे हैं वो आप उस हिसाब से काम करते हो। तो जब आप ब्यूरोक्रेट्स जो चाह रहे हैं उस हिसाब से काम कर रहे हो, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन जो कि पीपल का रिप्रेजेंटेटिव है उसके हिसाब से आप काम नहीं कर रहे हो, तो this is basically what it is, it is grass without roots.
तो यहां पे ऑब्वियस सी बात है, इस कमेटी ने कुछ रिकमेंडेशंस दी जिसके हिसाब से पंचायती राज सिस्टम को इंप्रूव किया जा सकता है। इस पंचायती राज सिस्टम को इंप्रूव करने के लिए क्या बोला गया कि सबसे इंपॉर्टेंट बॉडी होगी डिस्ट्रिक्ट लेवल बॉडी, जो कि होगी जिला परिषद। जिला परिषद बहुत इंपॉर्टेंट होगी। डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन में एक पिवट, एक मेन पॉइंट, एक फलक्रम की तरह काम करेगी ये जिला परिषद। तो district is the proper unit of planning and development and Zila Parishad should become the principal body for the management of all developmental programs which can be handled at that level. यानी कि अगर प्लान बनाना है डेवलपमेंट का तो डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से बनाइए, और जो चीजें भी डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट के लेवल पे की जा सकती हैं प्लानिंग वगैरह, वो आप वहां पे चलाइए। लेकिन एट द सेम टाइम ये भी बोला गया कि जो पंचायती राज सिस्टम्स लोअर लेवल पे काम कर रहे हैं उनको भी आप इक्वल इंपॉर्टेंस देंगे प्लानिंग में, इंप्लीमेंटेशन में and monitoring of rural development programmes में। आप देखिए ये जो G V.K. Rao कमेटी है और जो अशोक मेहता कमेटी है, इसमें एक बहुत बेसिक डिफरेंस है। G V.K. Rao committee ground level पे बहुत फोकस मार रही है, तो अशोक मेहता कमेटी ने ग्राउंड लेवल पे उतना फोकस नहीं मारा था। अशोक मेहता कमेटी में तो ग्राम पंचायत थी ही नहीं, और यहां पे G V.K. Rao कमेटी में ऑब्वियसली बात है ग्राम पंचायत है। तो Panchayati Raj institutions at lower levels, उनको आपको इंपॉर्टेंट रोल देना है ताकि वो भी उतना ही इन्वॉल्व हो in implementation and monitoring of rural development programmes. फिर क्या बोला गया कि कुछ ऐसी चीजें जो कि अब तक स्टेट लेवल पे की जा रही थी उनको डिस्ट्रिक्ट लेवल की प्लानिंग यूनिट्स पे ट्रांसफर कर देना चाहिए, और अगर डिस्ट्रिक्ट्स चाहें तो उन चीजों को पंचायत समिति लेवल पे या फिर ग्राम पंचायत लेवल पे ट्रांसफर कर सकते हैं। इस चीज के लिए काम किया जा सकता है कि डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर की एक पोस्ट बनाई जा सकती है। डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर जिला परिषद के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की तरह काम करेगा और वो इंडिपेंडेंटली ये पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस कैसे काम कर रहे हैं इसको ओवरसी करेगा। अब तक जो ट्रेंड था वो ट्रेंड ये था कि जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होगा वो ऑटोमेटिकली जिला परिषद का चेयरमैन हो जाएगा, लेकिन यहां पे क्या था कि भैया डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर एक अलग से पोस्ट बनाई जाए और उस पोस्ट के पर्सन वो भी एक सीनियर आईएएस ऑफिसर होगा, उसका काम होगा पंचायती राज इंस्टीट्यूशन ठीक तरीके से काम कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं इसको देखना। फिर G V.K. Rao कमेटी ने यह भी बोला कि जो इलेक्शंस हैं टू पंचायती राज सिस्टम्स उनको आप प्रॉपरली हेल्ड करवाइए, समय पे हेल्ड करवाइए। तो भाई decentralise system of field administration में काफी अच्छी बातें यहाँ पे काफी अच्छे इनपुट्स दिए, लेकिन कहीं ना कहीं G V.K. Rao कमेटी पहले की कमेटियों से अलग थी। जैसे कि एक कमेटी आई थी Dantwala committee report on block level planning, एक और आई थी Hanumantha Hanumantha Rao committee report on district planning, ये दोनों आपकी लक्ष्मीकांत में लिखी है। तो ब्लॉक लेवल प्लानिंग रिपोर्ट के ऊपर, सॉरी ब्लॉक लेवल प्लानिंग पे दंतवाला कमेटी रिपोर्ट आई थी 1978 में, और डिस्ट्रिक्ट लेवल प्लानिंग पे हनुमंथा राव कमेटी रिपोर्ट आई थी 1984 में। दोनों कमेटियों ने क्या बोला था कि जो भी प्लानिंग है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ही होनी चाहिए, और हनुमंथा राव कमेटी ने बोला कि सेपरेट डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग बॉडीज बनाइए आप या तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर उसका हेड हो या मिनिस्टर उसका हेड हो। मतलब कि जो हनुमंथा राव कमेटी थी और जो दंतवाला कमेटी थी, वहां पे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को एक बहुत मेजर रोल दिया जा रहा था। तो जिला परिषद था, उसका हेड किसको बनाया जा रहा था? डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को बनाया जा रहा था। लेकिन G.V.K. Rao कमेटी ने बोला कि डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर नहीं, एक अलग से डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंटल कमिश्नर आप अपॉइंट करिए, जो कि डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर से अलग होगा। क्योंकि डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पास ऑब्वियसली बहुत सारे काम होते हैं, वो उसमें बिजी होता है, तो एक अलग पोस्ट रहेगी तो अच्छा रहेगा। तो ये सब बातें दोस्तों यहाँ पे कही जा रही हैं। ओके, फिर आगे बात करते हैं। जो हनुमंथा राव कमेटी रिपोर्ट थी दोस्तों, वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को एक बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंटल रोल दे रहा था। लेकिन चाहे आप G.V.K. Rao कमेटी की बात करिए, चाहे आप अशोक मेहता कमेटी की बात करिए, चाहे एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स कमीशन की बात करिए, चाहे बलवंत राय मेहता कमेटी की बात करिए, वहां पे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के रोल को थोड़ा कम करने की बात की जा रही थी। एक हनुमंथा राव कमेटी ऐसी थी जो कि डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को एक मेजर दे, रोल दे रहा था पंचायती राज सिस्टम के इंप्लीमेंटेशन में। तो वो कौन सी कमेटी थी जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को एक मेजर रोल दे रही थी? तो हनुमंथा राव कमेटी। इसके रिस्पेक्ट में G.V.K. Rao committee, administrative reforms committee, Ashok Mehta committee, ये कहीं ना कहीं डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के रोल को इंपॉर्टेंट मान रही थी, बट उसको प्राइम रोल नहीं दे रही थी। फिर बात करते हैं L.M. Singhvi committee. L.M. Singhvi committee को 1986 में राजीव गांधी गवर्नमेंट जी ने अपॉइंट किया। क्या बोला राजीव गांधी जी ने इस कमेटी को? To prepare a concept paper on revitalisation of Panchayati Raj institutions for democracy and development. तो भैया रिवाइटलाइज करिए आप पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को ताकि डेमोक्रेसी आ सके, डेवलपमेंट आ सके। और क्या क्या यहाँ पे रिकमेंडेशंस दी गई हैं? सबसे पहले तो सिंघवी साहब ने ये बोला कि ये जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है आप इनको कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्नाइज करिए, प्रोटेक्ट करिए, प्रिजर्व करिए। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में एक आप नया चैप्टर जोड़िए और उसमें ये बोलिए कि ये जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस हैं ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हैं, इनकी जो आइडेंटिटी है और ये जो इंटीग्रिटी है ये किसी स्टेट गवर्नमेंट के विम्स और फैंसीज पे डिपेंडेंट नहीं है। अगर कॉन्स्टिट्यूशनल एग्जिस्टेंस होगी इन लोकल बॉडीज की, पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस की, तो स्टेट गवर्नमेंट को इनको बनाना ही पड़ेगा। अभी के लिए स्टेट गवर्नमेंट अपने हिसाब से इनको बना रही है, कभी इलेक्शन हो रहे हैं, कभी इलेक्शन नहीं हो रहे हैं। ये मैं 1986 की बात बता रहा हूं आपको। ओके, तो साफ साफ बोला अगर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस जोड़ दिए गए इस पंचायती राज के लिए तो रेगुलर, फ्री और फेयर इलेक्शन हम लोग करा सकते हैं पंचायती राज बॉडी पे लिए, ये बात बोली गई। फिर बोला गया कि भाई क्लस्टर ऑफ विलेजेस के लिए आप न्याय पंचायत बनाइए, जुडिशियल पंचायत बनाइए, और एक जुडिशियल पंचायत कुछ ग्रुप ऑफ विलेजेस को देख सके, ग्रुप, ग्रुप ऑफ विलेजेस के लिए अपने डिसीजन सुना सके, तो न्याय पंचायत बननी चाहिए। फिर बोला गया कि the village panchayat should have more financial resources, इनको आप फाइनेंशियल रिसोर्स दीजिए। फिर ये बोला गया कि विलेजेस को कुछ इस प्रकार से आप रीऑर्गेनाइज करिए कि जो ग्राम पंचायत हो उनको प्रैक्टिकल तरीके से बनाया जा सके। अभी एक ऐसा विलेज जहां पे सिर्फ 50-60 लोग रहते हैं, वहां पे आप इलेक्शन करके 5-6 लोगों को पंच बना भी दोगे तो कोई फायदा नहीं। तो कम से कम आप विलेजेस को इस प्रकार से रीऑर्गेनाइज करो कि एक जो ग्राम पंचायत बने वो कम से कम कुछ कंसीडरेबल अमाउंट ऑफ लोगों की रिप्रेजेंटेटिव हो, वो लोग 300-400 हो तो चलेगा, बट 20-30 के गांव के लिए क्या ही पंचायत बनाओगे। तो अगर बहुत छोटा गांव है तो 2-3 गांव मिला के आप पंचायत बना सकते हो। फिर ये बोला गया फाइनली कि the judicial tribunal should be established in each state to adjudicate controversies about elections to Panchayati Raj institutions. यानी पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस के इलेक्शन के लिए, उनके डिसोल्यूशन के लिए, उनकी फंक्शनिंग से रिलेटेड अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही, उन चीजों के लिए अगर एडजुडिकेशन करना हो तो आप जुडिशियल ट्राइब्यूनल्स बना सकते हैं। फिर नेक्स्ट बात करते हैं थुंगन कमेटी की। अगर आप थुंगन कमेटी की बात करें तो देखिए जो कंसल्टेटिव कमेटी है हमारे पार्लियामेंट की, उसकी एक सब कमेटी बनाई गई 1988 में। तो कंसल्टेटिव कमेटी ऑफ पार्लियामेंट की एक सब कमेटी बनाई गई 1988 में, जिसके चेयरमैन थे पी के थुंगन साहब। इसका काम था examine the political and administrative structure in the district for the purpose of district planning. यानी कि आप एक पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर बनाइए डिस्ट्रिक्ट में जो कि डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग करेगा। तो ये काम था किसका? थुंगन कमेटी का। ओके, तो यहां पे इस कमेटी ने भी पंचायती राज सिस्टम को सुधारने के लिए अपने अपने राय दिए। सबसे पहली राय जो पहले की कमिटीज भी दे चुकी हैं कि पंचायती राज बॉडीज को आप एक कॉन्स्टिट्यूशनल एग्जिस्टेंस दीजिए। दूसरा, पंचायती राज में 3 टायर सिस्टम होना चाहिए, विलेज लेवल पे, ब्लॉक लेवल पे और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। तीसरा, जिला परिषद को इन्होंने इंपॉर्टेंस दी। Pivot of Panchayati Raj system जिला परिषद होगा, तो प्लानिंग और डेवलपमेंटल एजेंसी कहाँ पे होगी? वो होगी जिला के हेड में, मतलब जिला परिषद में होगी। पंचायत राज बॉडीज का जो टेन्योर है उसका यहाँ पे सजेशंस दिया गया 5 सालों का। फिर ये बोला गया कि मान लीजिए पुरानी जिला परिषद या ग्राम पंचायत या पंचायत समिति या मान लीजिए कोई भी पंचायती राज की बॉडी अगर खत्म हो जाती है, सुपर सेशन उसका 6 महीने के अंदर होना चाहिए। मतलब कि आप बिना एक पंचायती राज बॉडी के लगातार 6 महीने नहीं रह सकते। अगर एक डिसॉल्व हो रही है तो 6 महीने के अंदर अंदर एक नई सिलेक्ट करिए। फिर बोला गया एक प्लानिंग और कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाइए स्टेट लेवल पे under the chairmanship of the minister of planning, और जिला परिषद का प्रेसिडेंट इसका मेंबर होना चाहिए। मतलब कि a planning and coordination committee should be set up at state level under the chairmanship of minister for planning. ये प्लानिंग एंड कोऑर्डिनेशन कमेटी करेगा क्या? बेसिकली जो पंचायती राज बॉडी काम कर रही है उस स्टेट में, उनकी फंक्शनिंग को और कैसे इंप्रूव किया जा सकता है उसके ऊपर ये बातचीत करेगा, बहस करेगा।
फिर बोला गया आप एक लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स तैयार करिए, जो list of subjects Panchayati Raj के डोमेन के अंदर आएंगे। तो पंचायती राज उन लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स पे काम कर सकता है और उन लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स को आप कॉन्स्टिट्यूशन में भी इनकॉर्पोरेट करिए, ये बात यहां पे बोली गई। फिर बोला गया reservation of seats in all the three tier should be basis of population, यानी कि आप एस सी एस टी का रिजर्वेशन कर रहे हो अगर तीनों टायर पे पंचायत में, तो उन जगहों पे जिन टायर्स को, जिस भी एस सी एस टी की कास्ट को आप रिजर्वेशन दे रहे हो उनकी प्रपोर्शन भी देख लीजिए आप ओवरऑल पॉपुलेशन में। तो अगर एस सी एस टी की पॉपुलेशन मान लीजिए बीस परसेंट है कहीं पे, तो बीस परसेंट के हिसाब से उनको वहां पे रिजर्वेशन मिलना चाहिए। फिर ये बोला गया कि हर स्टेट के लिए आप एक स्टेट फाइनेंस कमीशन बनाइए और इस स्टेट फाइनेंस कमीशन का काम क्या होगा कि क्राइटेरिया और गाइडलाइंस डिसाइड करेगा कि किस प्रकार से पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को पैसा दिया जाए। District collector chief executive officer होगा जिला परिषद का। तो यहाँ पे यानी थुंगन कमेटी ने साफ साफ बोल दिया कि भैया अगर जिला परिषद का हेड बनाना है तो प्रैक्टिकल क्या है, आप डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को बना दो। फाइनली बात करते हैं गदगिल कमेटी की, जिसको बोला था the committee on the policy and programmes, जिसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था उन्नीस सौ अट्ठासी में कांग्रेस पार्टी के द्वारा। चेयरमैन कौन थे इसके? वी एन गदगिल साहब। इन इस कमेटी से पूछा गया गया इस कमेटी से पूछा गया कि आप ये बताइए how best Panchayati Raj institutions could be made effective. मतलब कमेटी पे कमेटी बैठाते रहो और इस बात के ऊपर ये बहसते रहो कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को कैसे अच्छा किया जा सकता है। तो भैया इस कमेटी ने भी अपनी अच्छी रिपोर्ट दी, कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दीजिए। अभी आप देखो दोस्तों, गवर्नमेंट की नाकामी की हद है। G.V.K. Rao कमेटी भी बोल रही है भाई कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दो, L.M. Singhvi कमेटी भी बोल रही है कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दो, Thungon कमेटी भी बोल रही है कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दो, गदगिल कमेटी भी बोल रही है कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दो। तो आप लोग कर क्या रहे हो इतनी देर से बैठ के? जब ये बोला जा रहा है इतनी द्वारा सारी कमिटीज के द्वारा कि आप कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दीजिए इन कमिटीज को, तो आप दे दो कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस। इतना क्यों समय लग रहा? मतलब चार कमेटी की रिपोर्ट लग गई आपको ये बात डिसाइड करने में कि इनको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दे कि ना दे। तो भैया कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस, फिर विलेज ब्लॉक और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे पंचायती राज सिस्टम बनेगा, थ्री टायर सिस्टम होगा। पंचायती राज सिस्टम्स का जो टेन्योर होगा वो पांच साल होगा। फिर यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट बात बोली गई, तीनों लेवल्स पे, पंचायत की तीनों लेवल्स पे, चाहे वो विलेज हो, ब्लॉक हो या डिस्ट्रिक्ट हो, तीनों लेवल्स पे जो इलेक्शन होंगे वो डायरेक्ट इलेक्शंस होंगे। एस सी, एस टी और खासकर वुमेन को भी यहाँ पे रिजर्वेशन दिया जाएगा। यहाँ पे वुमेन को भी रिजर्वेशन देने की बात की गई है। कुछ न्यूएंसेस हैं, याद रखिएगा। फिर भैया पंचायती राज बॉडीज चूंकि यहाँ पे इलेक्टेड होंगी तो उनकी जो लीगैलिटी होगी बहुत मान्य होगी, उनकी जो एग्जिस्टेंस होगी वो थोड़ी सॉलिड होगी, उनके ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि वो प्रिपेयर करें और इंप्लीमेंट करें प्लान्स किसके लिए, socio economic development of the people के लिए। और इसके लिए एक लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स को स्पेसिफाई किया गया संविधान के अंदर, और उन लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स के प्रिपेयर करना और इंप्लीमेंट करना सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, ये काम है किसका, पंचायती राज बॉडीज का।
फिर ये बोला गया कि पंचायती राज बॉडीज को ये ताकत देनी चाहिए कि वो लेवी कर सकें, कलेक्ट कर सकें और अप्रोप्रिएट कर सकें टैक्सेस और ड्यूटीज को। मतलब कि टैक्स और ड्यूटीज को लगाना, कलेक्ट करना और कुछ हद तक उनको खर्च करना, इसकी ताकत दी जाए किसको, पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस की। ये भी बोला किसने, गडगिल कमेटी ने। फिर गडगिल कमेटी ने बोला कि आप एक स्टेट फाइनेंस कमीशन स्टैब्लिश करिए, इस स्टेट फाइनेंस कमीशन का काम होगा कितना पैसा भेजना है पंचायत को, ये बात डिसाइड करना। फिर ये बोला गया कि आप एक स्टेट इलेक्शन कमीशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन है गडगिल कमेटी की। तो गडगिल कमेटी बोल रही है स्टेट फाइनेंस कमीशन बनाइए। अभी स्टेट फाइनेंस कमीशन वाली बात Thungon कमेटी में बोली गई थी। फिर गडगिल कमेटी बोल रही स्टेट इलेक्शन कमीशन बनाइए जो कि कंडक्ट करेगी इलेक्शंस टू द पंचायत। और ये जो गडगिल कमेटी की रिपोर्ट थी, बेसिकली ये मेन बेसिस बनी आगे आने वाले सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के लिए। तो एक अमेंडमेंट बिल की ड्राफ्टिंग इसके बाद शुरू होगी जहां पे पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को प्रोटेक्शन प्रोवाइड की जाएगी, कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस प्रोवाइड किया जाएगा। तो यहां से मतलब the most important committee in all these committees was Gadgil committee report, चूंकि इसके बाद ओरिजिनल बेसिस पे पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस की बिल की ड्राफ्टिंग शुरू होगी। अगली वीडियो में दोस्तों हम लोग राजीव गांधी गवर्नमेंट के अंदर क्या हुआ, वीपी सिंह जी की गवर्नमेंट में क्या हुआ, नरसिम्हा राव जी की गवर्नमेंट में क्या हुआ, seventy third constitution amendment act 1992 के सिग्निफिकेंट फैक्टर्स के बारे में अगली वीडियो में बात करेंगे। So thank you for watching friends, I hope आपको इस वीडियो में कुछ सीखने को मिला होगा। Have a great day, good.